Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, ESIC यानी एम्प्लॉयज स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन, जिसे शॉर्ट में ESIC कहा जाता है, उसमें एमबीबीएस बीडीएस एडमिशन के लिए एक सर्टिफिकेट की आवश्यकता होती है, जिसे इंश्योर्ड पर्सन यानी आईपी सर्टिफिकेट कहा जाता है। इस सर्टिफिकेट की ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई करने की लास्ट डेट 26 जुलाई 22 है। वैसे मैंने इसका वीडियो जब इसके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हुए थे तभी बना दिया था, मगर उस समय आप neet की प्रिपरेशन कर रहे थे, इसलिए हो सकता है आपने वो वीडियो नहीं देखा होगा, इसलिए मैंने सोचा दोबारा से इसके बारे में ये वीडियो बना दिया जाए लास्ट डेट रिमाइंडर के बारे में। तो इसमें ESIC कोटा की councelling एमसीसी द्वारा करवाई जाती है और इस कोटा की कट ऑफ बहुत ही कम रहती है, यानी कि इस कोटा की कट ऑफ इतनी कम रहती है कि अगर हम 21 की बात करें तो इसकी जनरल कैटेगरी की कट ऑफ 509 मार्क्स रही थी। इस साल इसकी कट ऑफ 500 मार्क्स तक रह सकती है जनरल कैटेगरी की। अब ESIC की पूरी डिटेल्स मैंने ऑल इंडिया कोटा की बुक में दे रखी है, आप इसको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। अब इस सर्टिफिकेट के लिए एलिजिबल कौन-कौन से कैंडिडेट्स हैं, तो जिन कैंडिडेट्स के पेरेंट्स का ESIC स्कीम के तहत स्टेट इंश्योरेंस डिडक्ट होता है वो सारे कैंडिडेट इस सर्टिफिकेट के लिए एलिजिबल हैं। वो आप भी अपने पेरेंट्स से मालूम कर लें कि अगर उनका कर्मचारी राज्य बीमा निगम के तहत इंश्योरेंस कटता है तो उनके पास आईपी कार्ड है, आप भी इस सर्टिफिकेट को बनवा सकते हैं अगर जिनके पास में आईपी कार्ड है, क्योंकि इस कोटा की एमबीबीएस के लिए कट ऑफ बहुत ही कम जाती है, जो मैंने आपको अभी पहले बताया है। ये सर्टिफिकेट ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद आपको रीजनल ESIC ऑफिस से कलेक्ट करना होगा ये सर्टिफिकेट, और councelling के लिए जितनी भी कैंडिडेट्स का ये सर्टिफिकेट बना होगा ESIC की वेबसाइट पर ये सर्टिफिकेट उनके नाम अपलोड कर दिए जाएँगे और एक लिस्ट इसकी एमसीसी को भी भेज दी जाती है। जब आप एमसीसी के, अ, councelling के लिए अप्लाई करते हैं ESIC कोटा के तहत, तो आपका अगर सर्टिफिकेट बना हुआ है तो आपको कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। आप एमसीसी की वेबसाइट पर जाकर के ESIC की डिटेल आपके पास अवेलेबल हो जाएगी। अगर आपका सर्टिफिकेट बना हुआ है तो कुछ भी नहीं करना है, उसके ऊपर आपने टिक कर देना है ESIC के लिए और आप ESIC कोटा के लिए एलिजिबल हो जाएँगे उसमें। तो ये तो है इसका सर्टिफिकेट बनवाने से लेकर के एमसीसी की councelling तक का प्रोसीजर। अब इसमें सर्टिफिकेट कैसे बनवाना है तो इसके लिए ऊपर इसमें लिंक दिया गया है, एक एप्लीकेशन by candidates for issue of ward. तो इसके लिए आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस पर क्लिक करेंगे तो इसकी रजिस्ट्रेशन की वेबसाइट पर आप पहुंच जाएंगे। अगर आपने पहले रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो इसमें ईमेल एड्रेस, पासवर्ड फिल करने के बाद में कैप्चा कोड डालने के बाद में आप इसमें लॉगिन करेंगे। अदरवाइज आपने पहले नहीं कर रखा है तो इसमें रजिस्टर्ड हेयर पर क्लिक करके आप इसका रजिस्ट्रेशन करेंगे, क्रिएट एन अकाउंट करेंगे यहाँ पर और रजिस्टर नाउ पर क्लिक करके रजिस्ट्रेशन करेंगे और फिर जो भी इसमें आगे फील्ड आएंगे उसको फिल करके जो भी अब जो डॉक्यूमेंट्स हैं अपलोड करने हैं अपलोड करके आप इसको फाइनल सबमिट कर लें और एक्नॉलेजमेंट का प्रिंट ले लें। तो ये जानकारी थी ESIC certificate के बारे में। लास्ट डेट नजदीक है, फिर से बता देता हूं 26 जुलाई 22 लास्ट डेट है। जल्दी करें अगर आप इस स्कीम के तहत आते हैं तो, क्योंकि इसकी कट ऑफ काफी कम जाती है। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।